आज की इस Video में आपको बताने वाला हूं कि आप बिना सीएससी के रेजिडेंस सर्टिफिकेट के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। इस Video में आपको रेजिडेंस सर्टिफिकेट अप्लाई करने और डाउनलोड करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। तो चलिए Video शुरू करते हैं। रेजिडेंस सर्टिफिकेट अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले अंत्योदय सरल इस वेबसाइट पर आना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको Video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वेबसाइट कुछ इस तरह से ओपन हो जाती है। उसके बाद आपको साइन इन का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप login ID and password fill करेंगे और उसके बाद जो यहाँ पर कैप्चा कोड दिया गया है इस कैप्चा को फिल करेंगे। उसके बाद आपको सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। लेकिन अगर आपके पास अंत्योदय सरल पोर्टल का आईडी पासवर्ड नहीं है तो आपको सबमिट के नीचे न्यू यूजर रजिस्टर हेयर का ऑप्शन दिया गया है। इस पर क्लिक करके आप अपना new login ID and password create करेंगे। अंत्योदय सरल पोर्टल का आईडी पासवर्ड आप कैसे बना सकते हैं इस पर मैंने कंप्लीट Video बनाया हुआ है। उस Video का लिंक भी आपको इस Video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप कंप्लीट Video देखकर लॉगिन आईडी और पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद आपको लॉगिन आईडी, पासवर्ड और कैप्चा कोड फिल करना है। उसके बाद आपको सबमिट के बटन पर सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से एक नया पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको साइड में अप्लाई फॉर सर्विस का ऑप्शन मिल जाता है। सिंपली आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसके नीचे आपको व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरह का नया पेज ओपन होगा। जैसे कि हम Haryana Resident Certificate के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर सर्च बार में सर्च करेंगे रेजिडेंस, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हरियाणा रेजिडेंस का ऑप्शन आपको मिल जाता है। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। आपको यहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, I have family ID. उसके बाद आपको नीचे फैमिली आईडी नंबर इंटर करने का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप अपना परिवार पहचान पत्र संख्या यानी फैमिली आईडी नंबर फिल करेंगे। उसके बाद आपको click here to fetch family data इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आप थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से जिस भी मेंबर के लिए आप रेजिडेंस सर्टिफिकेट अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ से सेलेक्ट पर क्लिक करके मेंबर नेम को सेलेक्ट करेंगे। जिस भी मेंबर का आप Haryana Resident Certificate बनाना चाहते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर एक मेंबर को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद ओके पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपके फैमिली आईडी में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाता है।
उस ओटीपी को आप यहाँ पर इंटर करेंगे। उसके बाद आपको click here to verify OTP के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आप थोड़ा नीचे आएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके परिवार पहचान पत्र से यहाँ पर सभी डिटेल्स फैच कर ली जाती है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पर पासपोर्ट साइज फ़ोटो अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाता है, जिसका साइज 20 के बी से 50 के बी के बीच में होना चाहिए। यहाँ पर आप जिस भी कैंडिडेट का रेजिडेंस सर्टिफिकेट अप्लाई कर रहे हैं उनका यहाँ पर फ़ोटो अपलोड करेंगे। यहाँ पर आपको चूज फाइल का ऑप्शन दिया गया है, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। फ़ोटो अपलोड करने के बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको आइडेंटिफाई your location का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट नेम पहले से ही फिल है। नेक्स्ट ऑप्शन में आप यहाँ पर अपना तहसील नेम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको एरिया टाइप में रूरल या अर्बन सेलेक्ट करना है। अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पर रूरल सेलेक्ट करेंगे। अगर आप सिटी से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पर अर्बन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपना सिटी नेम या फिर विलेज नेम सेलेक्ट करेंगे। अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पर अपना विलेज नेम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप नीचे start date, residing from date यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप अपना जन्मतिथि फिल कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन में आप एंड डेट फिल करेंगे, यानी आप यहाँ पर करंट डेट फिल कर सकते हैं। उसके बाद एप्लीकेंट कैटेगरी में नॉन गवर्नमेंट सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको प्री वेरिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपने जिस भी पटवारी या सरपंच से प्री वेरिफिकेशन कराया है उसका डिटेल आप यहाँ पर फिल करेंगे, जैसे कि इज प्री वेरीफाइड यहाँ पर यस सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर प्री वेरीफाइड बाय सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद जिससे भी आपने वेरीफाई कराया है यहाँ पर पटवारी या सरपंच का नेम इंटर करेंगे। उसके बाद आप I agree पर टिक करेंगे और यहाँ पर जो वेरिफिकेशन कोड दिया गया है वेरिफिकेशन कोड इंटर करेंगे और उसके बाद आपको सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का नया इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर आप अपनी सभी डिटेल्स चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको अटैच एनेक्सर का ऑप्शन मिलता है। सिंपली आपको अटैच एनेक्सर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपके सामने इस तरह का नया इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर आप एड्रेस प्रूफ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे। इसके लिए आपको डॉक्यूमेंट्स का नेम सेलेक्ट करना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, voter ID card, passport, ration card, Aadhaar card, driving licence, इनमें से किसी भी एक डॉक्यूमेंट्स को आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको चूज फाइल पर क्लिक करके यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। उसके बाद आपको नीचे प्री वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप सेलेक्ट पर क्लिक करके प्री वेरिफिकेशन रिपोर्ट को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद प्री वेरिफिकेशन फॉर्म पर आपने सरपंच या पटवारी के सिग्नेचर कराए थे, उस फाइल को आप यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करके अपलोड करेंगे।
Documents and pre verification report upload करने के बाद आपको सेव एनेक्सर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको सबमिट के बटन पर सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद आपकी जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाती है, जिसका रिसिप्ट भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इस रिसिप्ट में सरल आईडी नंबर दिया गया है, इसी के माध्यम से आप अपने रेजिडेंस सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर पाएंगे। रेजिडेंस सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने के लिए आपको इसी वेबसाइट पर व्यू स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप रेफरेंस नंबर इंटर करेंगे। रेफरेंस नंबर इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर गेट डेटा का ऑप्शन मिल जाता है। सिंपली आपको गेट डेटा के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आप अपनी एप्लीकेशन का स्टेटस देख सकते हैं। जैसे कि ये सर्टिफिकेट डिलीवर्ड हो चुका है तो यहाँ पर आपको डिलीवर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। डिलीवर्ड पर क्लिक करके आप अपने रेजिडेंस सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, रेजिडेंस सर्टिफिकेट सक्सेसफुली इस तरह से जनरेट हो जाता है। तो इस तरह से आप सरल पोर्टल के द्वारा रेजिडेंस सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और सर्टिफिकेट को डाउनलोड भी कर सकते हैं।